इसी कड़ी में आज हम चोथे द्वार पर आये हुए है जिसको भाड़ावास द्वार भी बोला जाता है लेकिन इसके उपर जैपूर द्वार लिखा हुआ है तो सबसे सोचने वाली बात है कि जैपूर द्वार क्यों लिखा हुआ है तो पुराणे समय में भाड़ावास जो अभी हुआ है उपर जैपूर के इसकी कला करते हुए देखिए आप इसमें यह पूरा संजोक्य रखा हुआ है अभी तर लेकिन इसके भार में कुछ कह नहीं सकते देखे ओपर पीफल का पेड़ भी उदुर है तो मैं प्रशासन से दर्फास करूंगा कि इसके ऊपर भी काउं हैं वहां पर लॉजिस्टिक और कन्योंटमेंट बनाई थी तो उसके बाद से भाड़ावास गेट क्यूंकि लोकल एक बर बोलने लगे तो वह चीज़ चलती रहती है सब से भाड़ावास गेट के पास ही चोकी भी बनी हुई है पुलिस चोकी जैसा कि मैंने आपको पता है था गोकल गेट जो हमारा दौः वहां पर पर भी चोकी भनी भी थी तो आप देखिए कि यह जो दौः था वहां की वहां चोकियां भी बनी हुई थी तो यह बहुत ही अच्छी बात है इसी दौः प्राचीन हनुमान मंदिर तेज तलाब भी आप देख सकते इसी रस्ते से जाता है और सामने वाड़े रस्ते से आप जाएंगे तो कमीटी है हाँ पर जोगी पूरी रेवाडी कमीटी के हेड़कार भी बोल सकते हैं उसको और सामने अंदर अगर जाएंगे तो मुख्य जो बाजार है जिसको हम मुख्य बाजार रेवाडी का पंजाबी मार् और हमारी राणी की डोड़ी का जो महल था वो भी इतना विशाल था कि इन दर्वाजों के आसपास उनकी बॉंडरी होती थी लेकिन समय के चलते और कुछ ना करने के चलते वो धीरे-धीरे खतम हो गया है और आहिरवाल की जो परंपरा संस्कृती है वो भी धीरे-धीरे लोगों को जागरूप होने की बहुत ज्यादा आवशक्ता है अपने अहिरवाल कल्क्चर के बारे में अपने रेवाडी शहर के बारे में पता होना चाहिए एतियासिक दरोनों को संजो के रखना चाहिए धन्यवाद झाल